माॅडल बहू।
अगर तुम्हें मुझसे इतनी ही प्रॉब्लम है तो शादी क्यों की? मुझे आपसे नहीं, बस उस फोटो से प्रॉब्लम है जो आपने सोशल मीडिया पर अपलोड किए। अरे इतनी सी बात और इतना ज्यादा ओवर रिएक्ट। ये इतनी सी नहीं, मेरी करियर की बात है। मैं मॉडल हूँ और मेरी इंडस्ट्री में कोई भी एक शादीशुदा मॉडल के साथ काम करना नहीं चाहता, इसीलिए अभी के अभी उन फोटो को डिलीट करो।
नैना के ऐसा कहने पर रोहित सोशल मीडिया से अपनी और नैना की सारी तस्वीरें डिलीट कर देता है। नैना एक मॉडल है। उसकी शादी रोहित से होती है, पर उसे हमेशा हर चीज़ से पहले सिर्फ मॉडलिंग ही दिखाई देती है। इसीलिए नैना इसके आगे अपनी शादी को भी कोई इम्पोर्टेंस नहीं देती। एक रात नैना तैयार होकर अपने कमरे से बाहर निकलती है।
अरे इतनी रात को ऐसे तैयार होकर कहाँ जा रही हो? Night club. बहू, इस तरह रात भर घर की बहू का बाहर रहना सही नहीं है। ओ प्लीज, ये छोटी थिंकिंग आप अपने पास ही रखें। मेरे प्रोफेशन में night club and parties normal है।
ऐसा बोलकर नैना घर से बाहर निकल जाती है और रात भर पार्टी करने के बाद अगली सुबह वो घर वापस आती है, जहां उसकी सास घर की सफाई कर रही होती है।
ओहो मम्मी, आप तो बहुत जल्दी उठ जाती है। चलो अच्छा है, मैं चली सोने। जब पूरी दुनिया के उठने का समय है तब तुम्हें सोना है, भला ये भी कोई घर वापस आने का समय है? नॉट अगेन मॉम, मैं आप और आपकी इन बातों से टायर्ड हो गई हूँ। अगर आपको ये सब सहन नहीं करना था तो रोहित की शादी एक मॉडल की बजाय किसी साधारण लड़की से करानी थी ना।
सास को ऐसा कहकर नैना अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है। इसके बाद वो सीधा शाम को अपने कमरे से बाहर निकलती है, जहां वो देखती है कि उसका पति रोहित और सास डाइनिंग टेबल पर खाने के लिए बैठे हुए हैं। वो भी उनके साथ जाकर बैठ जाती है, लेकिन इतना चिकनाई भरा खाना देखकर वो गुस्सा हो जाती है।
ये सब क्या है मॉम? आपको पता है ना कि मैं एक मॉडल हूँ और मुझे अपना फिगर मेंटेन करने के लिए हेल्दी फूड ही खाना होता है, नॉट लाइक यू. फिर भी आपने सारे खाने में तेल ही तेल भर दिया। बस नैना, बिल्कुल चुप। पहले तो तुम घर में एक सुई तक नहीं हिलाती और मम्मी जो पूरा समय अकेले काम करती रहती है उन पर चिल्ला रही हो। इतनी दिक्कत है तो खुद ही खाना क्यों नहीं बना लेती? पर बनाओगी कैसे? तुम्हें तो मॉडलिंग, पार्टी और सेल्फी के अलावा और कुछ आता ही नहीं ना। मेरे भैया भाभी ने मुझे आज तक किसी काम के लिए नहीं बोला। मैंने जब जो मांगा वो मिला, और इन्हें देखो, खाने के नाम पर कितनी बातें सुना दी। बस बहुत हुआ, मुझे अब यहाँ नहीं रहना।
नैना अपना बैग पैक करती है और तुनक कर अपने ससुराल से अपने भैया भाभी के घर पहुंच जाती है, जहां उसकी भाभी बड़ी खुशी से उसका स्वागत करती है।
अरे क्या बात है नैना, ना कोई खबर ना रोहित साथ में, अचानक कैसे आना हुआ?
मैं तो उस घर को हमेशा के लिए छोड़ आई, दोबारा कभी वहां वापस नहीं जाऊंगी।
ऐसा बोलकर नैना मज़े से घर में आकर सोफे पे बैठ जाती है। अब क्या था, नैना पूरे ठाट बाट से अपने मायके में रहने लगती है। इधर उसकी भाभी घर के सारे काम करती और नैना बस अपने प्रोजेक्ट को पूरा करते हुए मौज में बैठ करके खाती रहती।
नैना, आखिर बताओ तो सही कि तुम्हारे ससुराल में ऐसा क्या हुआ जो तुम्हें घर छोड़ना पड़ा? बस उन्हें मेरा लेट नाइट पार्टी जाना और कोई काम ना करना पसंद नहीं था, तो मैंने वो घर छोड़ दिया और यहाँ आ गई।
नैना की ऐसी बातें सुनकर उसकी भाभी उसे हैरानी से देखने लगती है, पर कुछ बोलती नहीं। धीरे धीरे ऐसे ही कुछ समय बीत जाता है और अब नैना के पास मॉडलिंग के प्रोजेक्ट आना भी काफ़ी कम हो जाते हैं, जिससे नैना परेशान रहने लगती है।
ऐसा कैसे हो सकता है? मैं इतनी सुंदर मॉडल हूँ तो फिर भी मुझे काम क्यों नहीं मिल रहा? देखो नैना, काम में ऐसे उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं। आज नहीं तो कल तुम्हें इससे भी अच्छा काम मिलेगा। तब तक अगर तुम चाहो तो घर में खाली बोर बैठने से अच्छा है कि <laughs> मेरी मदद कर सकती हो।
अपनी भाभी की ये बात सुनकर नैना पहले तो मुंह बिचकाती है, पर क्योंकि उसके पास कोई काम नहीं था इसलिए वो अपनी भाभी की मदद करने के लिए पहुंच जाती है। अब क्या था, उसकी भाभी उसे घर के सारे काम के साथ साथ खाना बनाना भी सिखा देती है। एक रात नैना और उसके भैया भाभी साथ बैठकर डिनर कर रहे होते हैं।
पता है, आज का सारा खाना नैना ने बनाया है। मैंने तो बस आज थोड़ी सी ही मदद की है। मानना पड़ेगा नैना, खाना तो बहुत स्वादिष्ट है। आखिर मेरी बहन मल्टी टैलेंटेड जो है, मॉडलिंग और घर दोनों एक साथ बखूबी संभाल सकती है। और फिर जब मदद करने के लिए घर में कोई दूसरा इंसान भी हो तो फिर दिक्कत ही क्या। मेरी बहन चाहे तो उसके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है।
भैया की बातें सुनकर नैना को अपनी सास और रोहित की याद आ जाती है।
भैया, मम्मी और रोहित ने कभी मुझे मॉडलिंग करने से रोका नहीं। वो तो हमेशा हर चीज़ अकेले संभालते आए हैं और मैं हर काम खराब करती रही। मम्मी पूरा घर अकेली संभालती है और मुझसे बस थोड़ी मदद की उम्मीद करती है, पर उसकी जगह मैं उन्हें उल्टा बोलती रही। गलती मेरी है भैया, मुझे अपने ससुराल वापस जाना चाहिए। <laughs> जानकर खुशी हुई बहना कि अब मेरी छोटी सी बहन समझदार भी हो गई है।
इसके बाद नैना अपने ससुराल आती है और अपनी सास और रोहित से माफ़ी मांगती है। अब क्या था, नैना अपनी मॉडलिंग और घर के कामों को संभालते हुए ससुराल में खुशी खुशी रहने लगती है।